नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel form fill up की नॉलेज में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा A I airport services limited के द्वारा भुज एयरपोर्ट पे जो बहुत बढ़िया वैकेंसी निकाला है, इसका फॉर्म कैसे भरना है, इंटरव्यू कैसे देना है और कैसे डिमांड ड्राफ्ट बनेगा, वो सारी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों फॉर्म भरने का जो है ना, ये पहले आपको ये समझना होगा कि इसका नोटिफिकेशन में इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, किस पोस्ट में कितना सैलरी है, फॉर्म को नोटिफिकेशन के गाइडलाइंस के द्वारा कैसे भरना है। तो चलिए पहले आपको मैं नोटिफिकेशन समझा देता हूं, उसके बाद ही आप डिसाइड कर पाएंगे कि फॉर्म को किस पोस्ट के लिए मुझे अप्लाई करना चाहिए और कैसे करना चाहिए।
भुज एयरपोर्ट की वैकेंसी की अगर हम बात करें दोस्तों, ये जो वैकेंसी है ये A I airport services limited की कंपनी के द्वारा निकाला जाता है और ये प्राइवेट वैकेंसी है। दोस्तों इसका जो नोटिफिकेशन आया है यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका रेफरेंस नंबर है और चार बारह दो हज़ार तेईस को रिलीज किया गया है। वाल्किन रिक्रूटमेंट यहाँ पे एक्सरसाइज एट भुज एयरपोर्ट। यहाँ पे अगर हम पहले पोजीशन की बात करें कि कौन कौन से पोस्ट पे वैकेंसी निकाला गया है, तो यहाँ पे देखिए भुज एयरपोर्ट पे duty officer, junior officer passenger, customer service executive, junior customer service executive, ramp service executive और utility agent cum ramp driver, handyman और हैंडी ओमैन। यहाँ पे पूरा वैकेंसी बताया हुआ है, नंबर ऑफ वैकेंसी किसमें कितना है। यहाँ पे इंटरव्यू का डेट बताया हुआ है बारह तेरह चौदह को आपको साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे के दिन में जाना है। कहाँ पे जाना है तो Gokul green ISKCON temple road, B H Dwarka green society, airport road, Ratia, Bhuj में आपको जाके यहाँ पे इंटरव्यू देना है। पहले आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करना जान जाइए कि इसका नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। दोस्तों नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए गूगल खोलना है और गूगल पे आपको सर्च करना है ए आई ए एस एल लिख के सर्च करना है। जैसे ही आप ए आई ए एस एल लिख के सर्च करेंगे तो इसका जो वेबसाइट आएगा W W dot A I A S L dot in, इसी के रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे दिखेगा advertisement for recruitment exercise for station Bhuj A I airport services limited. इसके ऊपर आपको क्लिक करेंगे तो आप जो है ना भुज एयरपोर्ट का जो है ना फॉर्म डाउनलोड कर लेंगे। दोस्तों अब आगे बढ़िए, यहाँ पे बोला जा रहा है कि A I airport services limited में जो है ना Indian national male and female जो है ना भुज एयरपोर्ट पे तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब निकाला गया है। ये कॉन्ट्रैक्ट तीन साल के बाद जो है ना बढ़ा दिया जाता है। यहाँ पे इसका बताया हुआ है कि इसमें जो है ना कोई एग्जाम नहीं होता है, केवल और केवल इंटरव्यू बेस पे सिलेक्शन होता है। अगर ड्यूटी ऑफिसर में आप फॉर्म भरना चाह रहे हैं तो आपकी सैलरी जो है ना बत्तीस हजार दो सौ मिलेगी। आपको ग्रेजुएशन के साथ आपके पास बारह साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और अगर आप पचास साल से कम है तो आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। अगला जो पोस्ट है हमारा वो है जूनियर ऑफिसर पैसेंजर। इसमें जो है ना ग्रेजुएशन पास के साथ अगर आपके पास नौ साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस फॉर्म को भर पाएंगे। अट्ठाईस हजार दो सौ की सैलरी है और जनरल में पैंतीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। ओ बी सी में अड़तीस साल से ज़्यादा और एस सी एस टी में चालीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। अगला जो पोस्ट है वो पोस्ट है हमारा कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव। इसमें जो है ना ग्रेजुएशन पास मांगा गया है और आपका जो है ना पीसी पे आपको वर्क करने आना चाहिए। बीस हजार एक सौ तीस रुपए का सैलरी है। जनरल का एज अट्ठाईस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ओ बी सी का एज इकतीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और एस सी एस टी का तैंतीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे बात करें तो जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव जो पोस्ट है इसमें इंटरमीडिएट पास मांगा गया है और इसमें जो है ना पीसी पे आपको वर्क करने आना चाहिए और इसमें सोलह हजार एक सौ सत्तर रुपए का सैलरी बोला गया है। जनरल अगर आप हैं तो अट्ठाईस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ओ बी सी का इकतीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एस सी एस टी का तैंतीस साल से ज़्यादा एज नहीं होना चाहिए। अगला जो पोस्ट है वो पोस्ट है रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव। इसमें बोला गया है कि आपको तीन साल का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। डिप्लोमा जो है वो mechanical, electrical, production, electronics, automobile इस सब ब्रांच में से किसी एक ब्रांच में होना चाहिए या आपके पास I T I होना चाहिए और इसके साथ साथ आपके पास एच एम वी लाइसेंस जो हैवी व्हीकल का लाइसेंस होना होता है वो आपके पास होना चाहिए। तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। बीस हजार एक सौ तीस रुपए की सैलरी है, जनरल अट्ठाईस साल तक और ओ बी सी इकतीस साल तक और एस सी एस टी तैंतीस साल तक आवेदन दे सकते हैं। अगला जो पोस्ट है वो पोस्ट है हमारा utility agent cum ramp driver है। इसमें टेंथ के साथ साथ आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और ड्राइवरी का नॉलेज होना चाहिए, तो आप इसमें आवेदन दे सकते हैं। सोलह हजार सात सौ दस रुपए का सैलरी है, जनरल अट्ठाईस साल तक, ओ बी सी इकतीस साल तक और एस सी एस टी तैंतीस साल तक आप लोग आवेदन दे सकते हैं। अगला जो पोस्ट है हांडी मैन और हांडी ओमैन। हांडी मैन का मतलब होता है कि ये पुरुष के लिए है, हांडी ओमैन का मतलब होता है कि ये महिला के लिए है। यहाँ पे टेंथ क्लास पास मांगा गया है और इसके अलावा इसमें कुछ नहीं बोला गया है। चौदह हजार तीन सौ दस रुपए का सैलरी है। जनरल से अगर आप हैं तो अट्ठाईस साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ओ बी सी का इकतीस साल से ज्यादा नहीं होना चाहिए और एस सी एस टी का तैंतीस साल से एज ज्यादा नहीं होना चाहिए। यही था कुछ इसका जो इंट्रोडक्शन था, इंफॉर्मेशन। अब बोला जा रहा है इसमें कि अप्लाई कैसे करें, तो बोला जा रहा है कि एक दिसंबर दो हज़ार तेईस के बाद जो भी क्वालिफिकेशन इसमें बोला गया है वो आपके पास होना चाहिए और पाँच सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट होना चाहिए। डिमांड ड्राफ्ट जो होगा वो A I airport services limited Mumbai के नाम से फेवर में बनेगा। एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन को डिमांड ड्राफ्ट यानी कि पाँच सौ रुपए का पैसा नहीं पे करना है। और यहाँ पे बोला गया है कि जो आपका फोटो होगा वो रिसेंट फोटो होगा, तीन महीने से ज्यादा पुराना आपका फोटो नहीं होना चाहिए। और डॉक्यूमेंट्स में आपको लेके जाना है इंटरव्यू पे। अब कहाँ लेके जाना है तो मैं आपको बता देता हूँ, आगे पढ़िए। यहाँ पे देखिए ये फॉर्म है, इस फॉर्म को आपको भर लेना है। यहाँ पे बताया हुआ है पोजीशन अप्लाइड फॉर, तो आप जिस पोजीशन के लिए मतलब अप्लाई देंगे ना उसका नाम लिख देंगे। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे जितने सारे पोस्ट हैं ना उसमें से आप जिस पोस्ट के लिए आवेदन देना चाहते हैं, तो यहाँ पे था, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे था ना जो यहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्म है, तो इसमें देखिए पोजीशन अप्लाई फॉर यहाँ पे लिखा है, तो यहाँ पे आपको उस पोस्ट का नाम लिखना है जिस पोस्ट के लिए आपके पास क्वालिफिकेशन है या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। उस फॉर्म को आप लोग भर लेंगे और भरने के बाद जो है ना बारह तेरह चौदह में से किसी एक तारीख को नौ साढ़े नौ से लेकर साढ़े बारह बजे के बीच में Gokul green ISKCON temple road B H Dwarka green society airport road Ratia Bhuj में आपको जाके इंटरव्यू देना है। तो चलिए मैं आपको फॉर्म भर के दिखाता हूं कि फॉर्म को कैसे फिल करना है।
दोस्तों उम्मीद है कि आपको जो है ना नोटिफिकेशन समझ में आ गया होगा। अब नोटिफिकेशन के मुताबिक आप ये डिसाइड कर लिए होंगे कि मुझे किस पोस्ट में जो है ना फॉर्म को अप्लाई करना है। उससे पहले आपको यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज फोटो चिपकाना है, ऊपर में आपको कुछ फिल नहीं करना है और फोटो के ऊपर आपको क्रॉस सिग्नेचर करना है। क्रॉस सिग्नेचर का मतलब होता है कि आधा सिग्नेचर फोटो के नीचे और आधा सिग्नेचर फोटो के ऊपर। और यहाँ पे जितना भी सारा पोस्ट है वो पोस्ट आपको यहाँ पे जिस पोस्ट में आप आवेदन दे रहे हैं उस पोस्ट में से किसी एक पोस्ट का नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। जैसे मान लीजिए कि अगर एक फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो जो हांडी वोमेन का पोस्ट था वो केवल और केवल फीमेल कैंडिडेट्स का था, तो यहाँ पे अगर कोई फीमेल कैंडिडेट्स है तो यहाँ पे हांडी ओमेन लिखेंगी हांडी मैन के जगह पे। और यहाँ पे अगर आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन हुआ है तो आप इसका यस करेंगे और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। अगर नहीं हुआ है तो आप इसको नो करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे कैंडिडेट्स का पूरा नाम लिखना है। देखिए नाम जो लिखना है वो आपको टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग लिखना है। पहले आपको फर्स्ट नेम की जगह पे यहाँ पे फर्स्ट नेम लिखना है। अगर आपका मिडिल नेम भी है तो यहाँ पे मिडिल नेम लिखेंगे और सरनेम की जगह पे आपको अपना लास्ट नेम लिखना है। और यहाँ पे जो है ना दो नंबर में आपको अपने पिताजी का नाम लिखना है, तीन नंबर में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ लिखना है और चार नंबर में यहाँ पे जो है ना आपको place of state of birth यानी कि आपका जहाँ पे जन्म हुआ है जिस राज्य में उस राज्य का नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद दूसरे नंबर पेज की बात करें तो यहाँ पे पहले नंबर पेज पे चार नंबर तक था, दूसरे नंबर पेज पे जो है ना पांच नंबर से स्टार्ट है। तो यहाँ पे आपको क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करना है। क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है वो सबसे पहले आपको विलेज का नाम लिखना है अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं। अगर आप शहर से बिलोंग करते हैं तो आपको हाउस नंबर लिखना है, पोस्ट नंबर, पोस्ट ऑफिस लिखना है, पुलिस स्टेशन लिखना है और यहाँ पे पिन कोड नंबर लिखना है और यहाँ पे स्टेट का नाम लिखना है। ये लिखने के बाद जो है ना आपको यहाँ पे पाँच के बी में यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखना है और पाँच के यहाँ पे सी में ईमेल आईडी लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको छः नंबर में जेंडर बताना है कि आप मेल हैं कि फीमेल हैं। उसके बाद सात नंबर में यहाँ पे मैरिटल स्टेटस। अब देखिए मैरिटल स्टेटस जो है ना आप विवाहित हैं कि अविवाहित हैं। अगर आप अनमैरिड हैं तो यहाँ पे जो है ना आपको टिक नहीं करना है, आपको एक्स मार्क कर देना है, यानी कि कैपिटल एक्स आप कर देंगे तो इसका मतलब कि आप अनमैरिड हैं। अगर आप इसमें करेंगे तो आपका इसका मतलब कि आप मैरिड हैं। इस तरह से आप देख लीजिएगा। सात नंबर में आपको टिक नहीं करना है, एक्स मार्क करना है। उसके बाद यहाँ पे आठ नंबर में आपको नेशनलिटी बताना है। देखिए नेशनलिटी आप यहाँ पे इंडियन लिखिएगा। नौ नंबर में यहाँ पे जो है ना आपको रिलीजन बताना है कि आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई में से किस मतलब कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। उसके बाद यहाँ पे दस नंबर में आपको अपना मातृभाषा बताना है। ग्यारह नंबर में आपको यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर बताना है। फिर यहाँ पे बारह नंबर में आपको आधार कार्ड का नंबर बताना है। फिर यहाँ पे आपको जो है ना ये जो जॉब है ये सेंट्रल गवर्नमेंट का रिजर्वेशन फॉलो करता है, तो आप अपना यहाँ पे कैटेगरी बताएंगे कि आप जनरल से हैं कि ओ बी सी से कि एस सी एस टी कि ई डब्ल्यू एस से हैं। जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उसमें टिक नहीं करना है, उसमें आपको जो है ना एक्स मार्क कर देना है, जैसे कि मैं यहाँ पे किया हूँ।
उसके बाद आपको यहाँ पे इसके बी में तेरह के बी में आपको ये बात बताना है कि आप जो है अगर एक सर्विस मैन हैं तो आप इसको यस टिक करेंगे और नहीं है तो आप इसको नो टिक करेंगे। फिर तीसरे नंबर पेज जो है इसमें आपको बताना है, यहाँ पे सी में देखिए क्या बोला जा रहा है कि अगर आप पुलिस सर्विस में हैं तो आप इसको यस करेंगे और नहीं है तो आप इसको नो करेंगे। उसके बाद अगर आप कोई भी एनी गवर्नमेंट सर्विस में है तो आप इसको यस करेंगे और नहीं है तो आप इसको नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपसे चौदह नंबर में एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जा रहा है। देखिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है ना, जिस पोस्ट के लिए आप आवेदन दे रहे हैं उसके मुताबिक सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ पे हैंडीमैन के लिए आवेदन दे रहा हूँ तो मेरे में केवल और केवल टेंथ मैंडेटरी है देना, इसके अलावा कोई पोस्ट पे क्वालिफिकेशन नहीं भी दूँ तो काम चलेगा। लेकिन अगर आप ऐसे पोस्ट में आवेदन दे रहे हैं जिसमें जो है ना इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन मांगा गया है तो यहाँ पे उस पोस्ट का यहाँ पे जो है ना उसके अनुसार यहाँ पे क्वालिफिकेशन लिखेंगे। सबसे पहले में टेंथ में अपने बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम बताएंगे, पासिंग ईयर और मंथ और डेट बताएंगे, ड्यूरेशन में वन ईयर लिखेंगे, परसेंटेज बताएंगे। ट्वेल्थ में अपने बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिखेंगे, पासिंग ईयर मंथ डेट बताएंगे और यहाँ पे ड्यूरेशन में दो ईयर सेलेक्ट करेंगे, परसेंटेज बताएंगे। डिप्लोमा किए हैं तो डिप्लोमा के बारे में बताए हैं उसके बताएंगे। उसके बाद I T I किए हैं तो I T I के बारे में। अगर आप ग्रेजुएशन डिग्री तक हैं तो यहाँ पे जितना भी आपके पास क्वालिफिकेशन है ना उसके अनुसार आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद अगर हम बात करें तो पंद्रह नंबर में आपको कौन कौन से लैंग्वेज बोलना, लिखना, पढ़ना आता है इसके बारे में आप बताएंगे। देखिए सबसे पहले यहाँ पे इंग्लिश के बारे में पूछा जा रहा है कि आपको अगर रीड करना आता है ना तो आपको सही का निशान नहीं लगाना है, आपको यहाँ पे एक्स मार्क कर देना है। स्पीक करना आता है तो यहाँ पे एक्स मार्क कर देना है, रीड राइट लिखना आता है तो एक्स मार्क कर देना है। इस तरह से आप सभी लैंग्वेज जो जो लैंग्वेज को आप जानते हैं यहाँ पे सब में एक्स मार्क कर देंगे। उसके बाद जो है ना आपको यहाँ पे सोलह नंबर में वर्क एक्सपीरियंस पूछा जा रहा है कि आपने कहीं पे अगर जॉब किया है तो यहाँ पे बताएंगे नेचर ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, किस ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है, किस पोस्ट पे काम किया है, कब से कब तक काम किया है, कितने साल का आपके पास एक्सपीरियंस है और यहाँ पे नेचर ऑफ जॉब आपका क्या था। उसके बाद अगर जितना में काम किया है यहाँ पे एक्सपीरियंस डाल देंगे। एक्सपीरियंस डालने के बाद जो है ना अगर आपके पास लाइसेंस है तो यहाँ पे बताएंगे कि आपका जो लाइसेंस है वो एल एम बी है कि एच एम बी है, लाइसेंस नंबर बताएंगे, डेट ऑफ इशू बताएंगे, कब तक वैलिड है वो बताएंगे। उसके बाद जो है ना मैंने आपको नोटिफिकेशन में बताया था पहले ही कि इसमें जो है ना ये पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फी लग रहा है जो कि आपको डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से पे करना है। General, O B C, E W S category वाले को, S C, S T, ex service man वाले को डिमांड ड्राफ्ट में छूट है। तो यहाँ पे जो है ना आपको अपने ब्रांच का नाम बताना है जिस ब्रांच से आप डिमांड ड्राफ्ट बनवाए हैं और यहाँ पे डेट ऑफ इशू बताना है, डिमांड ड्राफ्ट नंबर बताना है, अमाउंट में यहाँ पे पाँच सौ रुपये रहेगा। उसके अगला पेज का अगर बात करें तो यहाँ पे जो है ना अगर आपका कोई रिलेटिव इसमें वर्क करता है तो उसका नाम बताएंगे।
उसका पोस्ट बताएंगे, कंपनी बताएंगे और रिलेशनशिप उससे बताएंगे। और यहाँ पे आपको अपना प्लेस लिखना है और यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है और यहाँ पे आपको अपना डेट लिख देना है जिस डेट को आप फॉर्म फिल कर रहे हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये डॉक्यूमेंट्स का है ना, ये एनेक्जर है डॉक्यूमेंट्स का, इसको आपको बताना है कि आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है ना वहाँ पे फोटोकॉपी इसके साथ अटैच कर रहे हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ तो अगर मान लीजिए कि अगर आप general E W S O B C category से हैं तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एप्लीकेशन फी क्या आप में एप्लीकेबल है, तो यहाँ पे यस करेंगे। और यहाँ पे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट का जीरोक्स लगा रहे हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। मैट्रिकुलेशन का मार्कशीट एंड पासिंग सर्टिफिकेट लगा रहे हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। ट्वेल्थ का पासिंग सर्टिफिकेट और मार्कशीट लगा रहे हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। उसके बाद अगर आप फर्स्ट फर्स्ट ईयर का ग्रेजुएशन का मार्कशीट या सर्टिफिकेट लगा रहे हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। जो जो डॉक्यूमेंट्स आप लगा रहे हैं ना, यहाँ पे देखिए पूरा डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट दिया हुआ है। डिग्री सर्टिफिकेट प्रोविजनल लगा रहे हैं तो यस करेंगे। डिप्लोमा कोर्स लगा रहे हैं तो इसमें यस करेंगे। I T I लगा रहे हैं तो इसमें यस करेंगे। अगर आप S C S T O B C certificate लगा रहे हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। डिस्चार्ज सर्टिफिकेट लगा रहे हैं, एक सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं तो आप इसमें यस करेंगे। उसके बाद अगर आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगा रहे हैं तो यहाँ पे जो है ना पंद्रह नंबर में यस करेंगे। डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगा रहे हैं तो यहाँ पे यस करेंगे। पैन कार्ड और आधार कार्ड की कॉपी सभी कैटेगरी को लगाना है तो यहाँ पे ये सब में यस करेंगे। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं तो यहाँ पे ई डब्ल्यू एस वाले में यस करेंगे। अगर आपके पास ड्राइवरी लाइसेंस है तो दोनों साइड का आपको जीरोक्स लगाना है तो आप इसमें यस करेंगे। उसके बाद जो है ना अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आप इक्कीस नंबर में यस करेंगे। तो इसमें से आपको देख लेना है, सभी नहीं लगाना है। जो डॉक्यूमेंट्स आपने आप में एलिजिबल है या आप लगा रहे हैं ना उसी में यस करना है और उसका जीरोक्स करा के और ये जो छह पेज का एप्लीकेशन फॉर्म है इसके जस्ट नीचे आपको रख देना है। और रखने के बाद जो है ना, जैसा कि मैं आपको नोटिफिकेशन में बताया कि भुज एयरपोर्ट पे जो नोटिफिकेशन मैं दिखाया उस डेट को आपको जाना है और वहां पे जो है ना आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बाद आपका सिलेक्शन होता है तो आपको जॉब मिलेगा। तो I hope आज के इस वीडियो में आपको पता चल गया कि भुज एयरपोर्ट से जो फॉर्म निकल के आ रहा है इसमें आप लोग कैसे ऑफलाइन आवेदन देंगे और वहां पे जाके कैसे इंटरव्यू देना है। फॉर्म को कहीं सेंड नहीं करना है, आपको वॉक इन इंटरव्यू यानी कि जो डेट नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है उस डेट को आपको इंटरव्यू देना है। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा YouTube channel form fill up की नॉलेज। जय हिंद, जय भारत।